सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
राज्य के समस्त कार्मिक अपना ipr राजकाज सॉफ्टवेयर पर भरने के बाद signature इस प्रकार करें verify. जी हाँ साथियों, इस वक्त की बड़ी खबर की बात करें तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि राज्य के समस्त कार्मिक को अपना एक जनवरी की स्थिति में अचल संपत्ति विवरण यानी ipr ऑनलाइन करना होता है। ये ipr ऑनलाइन कैसे करते हैं उसके संबंध में कल ही मैंने एक वीडियो जारी किया है और बताया है जो भी नए कार्मिक है या पुराने कार्मिक है सभी को अपना ipr भरना होता है, किस प्रकार वो भर सकते हैं। अगर आपके पास प्रॉपर्टी है तो कैसे भरना है, प्रॉपर्टी नहीं है तो कैसे भरना है, अगर आपके पास प्रॉपर्टी है और पिछली बार भी आपने ipr भरा है तो इस बार कैसे भरना है, तीनों स्थिति में मैंने ipr भरना बता दिया है। ipr भरने के बाद हमारे पास स्थिति आती है उसको signature verify करने की, यानी ipr भरने के बाद हमें signature है वो verify करने होते हैं। pdf के ऊपर जो signature है क्वेश्चन मार्क के रूप में उसको verify करना होता है, वो verify हम किस प्रकार करेंगे आज के इस वीडियो में जानेंगे। जब भी हम अपना ipr भरेंगे तो नीचे pdf के तौर पर pdf जब हम डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पे signature not verified आएगा। तो इसको हम signature को verify कैसे कर सकते हैं, वैलिड कैसे कर सकते हैं, आज के इस वीडियो में जानेंगे। इसके लिए दोस्तों दोबारा हमें उसी प्रोसेस से गुजरना होगा और अपनी भरी हुई ipr है वो डाउनलोड नहीं की हुई है तो डाउनलोड करनी होगी। तो इसके लिए Rajsso पे आप आ जाइए, आने के बाद जी टू जी ऐप में जाइए और राज का जो ऐप है ये जो आपको नज़र आ रहा है राजकाज, इस ऐप के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने पर दोस्तों आपके सामने ipr और राजकाज इस तरह से खुल जाएगा और एक तरफ आपकी प्रोफाइल नज़र आ जाएगी। आपको यहाँ पे ipr के ऊपर क्लिक कर देना है। तो दोस्तों अगर आपने ipr भर दिया है वर्तमान वर्ष 2023 का, तो आपको क्या करना है, यहाँ से प्रॉपर्टी सबमिशन ईयर को सेलेक्ट करना है। इसे सेलेक्ट कीजिए और सर्च बटन के ऊपर क्लिक कर दीजिए तो यहाँ पे एक लाइन आ जाएगी जो कुछ इस तरह से रहेगी कि आपने कब इसको ख़रीदा है, अब वर्तमान में क्या इसकी रेट है, प्रेजेंट वैल्यू सारी कुछ यहाँ पे एड्रेस है वो सारा नज़र आ जाएगा। अगर आपकी एक से अधिक प्रॉपर्टी है तो वो यहाँ पे नीचे भी नज़र आ जाएगी। तो आपको क्या करना है, अगर आपने दोनों को एक साथ ही बता रखी है ऐड बटन के ऊपर क्लिक करके तो दोनों ही एक के अंतर्गत आ जाएगी। अब बात कर लेते हैं इसको डाउनलोड करने के लिए। यहाँ पे देखिए ipr 2023 लिखा आ रहा है, तो इसको आप एक बार क्लिक करेंगे तो ये आपके मोबाइल में या फिर आप कंप्यूटर में ट्राई कर रहे हैं तो कंप्यूटर में डाउनलोड हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखिए signature जो verify करने हैं वो कंप्यूटर में ही होंगे।
signature verify करने के लिए आप यहाँ से न खोलते हुए ये I P R, ipr जहाँ आपके डेस्कटॉप में, जहाँ आपके ये पीसी में या लैपटॉप में डाउनलोड हो रही है, डाउनलोड फोल्डर में या अदर कहीं जहाँ आपका सेव फोल्डर होता है, उसको वहाँ से इसको ओपन करना है।
ओपन करने के बाद कुछ इस तरह से नजर आएगी, जहां सबसे पहले प्रिंट के लिए पूछा जाएगा। आप एक बार इसको क्लोज यानी कैंसिल कर दीजिए। कैंसिल करने के बाद ये इस तरह से नज़र आएगा। नीचे वाला पेज है, सेकंड पेज है, तो वैलिडेट का वो लिखा आ रहा है। आपको एक बार माउस से राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने पर आपके सामने यहाँ देखिए वैलिडेट सिग्नेचर के लिए पूछा जाएगा, तो इसको एक बार क्लिक कर दीजिए। तो आपके सामने डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा, जहाँ पूछा जाएगा सिग्नेचर प्रॉपर्टीज़ के बारे में। इसको एक बार खोल लीजिए। खोलने के बाद यहाँ से आपको जो डायलॉग बॉक्स एक सेकेंड नज़र आ रहा है, यहाँ पे शो सिग्नेचर सर्टिफिकेट के ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने पर आपके सामने इस तरह की विंडो ओपन होती है। यहाँ पे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा ट्रस्ट का, तो ये ट्रस्ट आप खोल लीजिए। ट्रस्ट खोलने के बाद यहाँ क्रॉस क्रॉस नज़र आएंगे। उसी के नीचे यहाँ पे ऐड टू ट्रस्ट सर्टिफिकेट के ऊपर आपको क्लिक करना होगा। क्लिक करने पर एक और डायलॉग बॉक्स ओपन होता है, इसको आप ओके कर दीजिए। ओके करने के बाद इस तरह का बॉक्स नजर आएगा, जहां आपको ये सर्टिफाइड डॉक्यूमेंट के लिए ऑप्शन मिल जाएगा। आप इसको एक बार टिक मार्क कर दीजिए। जब आप इसको टिक मार्क कर देंगे तो ये नीचे वाले ऑप्शन भी आपके खुल जाएंगे। जैसा कि दोस्तों यहाँ पे देख पा रहे हैं कि मैंने तीनों ऑप्शन को टिक मार्क कर दिया है। अब मैं इसको ओके कर देता हूँ। ओके करने के बाद दोस्तों एक बार और हमारे सामने यही ऑप्शन आता है, तो हम इसको ओके कर देंगे। इसको भी इसको ओके करने के बाद यहाँ पे देखिए नीचे आएगा वैलिडेट सिग्नेचर का ऑप्शन आ रहा है, इसी को एक बार आप ओके कर दीजिए। वैलिडेट सिग्नेचर को ओके करते ही आपका ये जो सिग्नेचर वैलिड हो जाएगा। जहां आपका पहले अनवैलिड आ रहा था या अन्ना आ रहा था वो अब वैलिड हो चुका है। तो साथियों इस तरह आप अपने ipr भरने के बाद सिग्नेचर वेरीफाई कर सकते हैं। धन्यवाद साथियों, उम्मीद है वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं। एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने।